नए वीवर्स जल्दी से सेलेब्स फॉर स्टाइल को सब्सक्राइब तो कर लो और बगल की घंटी दबा कर आल पर क्लिक जरूर कर देना हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका सेलेब्स फॉर स्टाइल में और दोस्तों आज हम किसी बॉलिवुट सिलेब्रिटी की नहीं बल की क्रिकेट जगत के सिलेब्रिटी की बात करने वाले हैं जी हाँ दोस्तों जैसा कि आप सभी को पता ही है कि क्रिकेट की दुनिया में कई ऐसे खिलाडी है जिन्होंने क्रिकेट के मैदान में धूम मचा दी वहीं अगर भारती टीम के खिलाडियों की बात की जाए तो ऐसे खिलाडी जिन्होंने अपने खिलाडी के दम पर ऐसे कई रिकॉर्ड्स अपने नाम किये हैं जिन्हें किसी खिलाडी के लिए तोड़ पाना काफी मुश्किल है इनी में से एक खिलाडी है सुरेश रेना जिन्होंने हाल ही में क्रिकेटर महेंदर सिंग धोनी के साथ अंतरराश्टरी क्रिकेट से सन्यास ले लिया सुरेश रहना पिछले कुछ सालों से अंतराश्ट्री खेल से दूर थे और अचानक से उनके सन्यास की खबर ने उनके फैंस को हैरान कर दिया और निराश भी हाला कि खेल जगत में कम समय बिताने के बाद भी उन्होंने काफी काम्या भी हासिल की है जिसकी वज़े से वो दुनिया भर में जाने जाते हैं लेकिन इनका बचपन काफी संगर्शों से भरा हुआ रहा है एक वक्त में सुरेश रहना के पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो खेल जगत में अपने सपनों को पर दे सकें उनके पिता आर्मी में थे और महस 10,000 रुपे महीने की तंखा मिलती थी उने लेकिन आज रहना करोणों की संपत्ती के मालिक है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक सुरेश रहना के पास कुल 180 करोड रुपे की संपत्ती है सुरेश रहना को IPL की तरफ से करोड रुपे की सेलरी मिलती है और सुरेश रहना तकरीबन 7 करोड रुपे की कमाई विग्यापनों दुआरा करते है सुरेश रहना अपने ग्रहनगर घाजियाबाद में एक घर में रहते हैं जिसकी कीमत 18 करोड रुपे है बाकी के और भी क्रिकेटर्स की तरह सुरेश रहना भी कारों के शौकीन है और उन्होंने अपने संग्रह में विभिन कारों को शामिल किया है इन कारों में पॉश, मर्सेडीस, बीमड़ी और मिनी कूपर शामिल है दोस्तों आपको आज का वीडियो कैसा लगा और अगर आप चाहते हैं कि हम क्रिकेट जगत के सितारों के बारे में भी कुछ बताएं तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताईएगा दोस्तों अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों से शेर जरूर करना अगले वीडियो में फिर मिलेंगे आपसे शुक्रिया